जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। देखिए, ऐसा है कि china और Pakistan की जोड़ी वैसी ही है जैसे मजबूरी में हम लोगों को किसी को लेकर ढोके चलना पड़ता है ना कि यार इसको नहीं लेंगे तो हमारे लिए हमाली कौन करेगा, कुछ वैसा ही किरदार यहाँ पर Pakistan का है china के लिए। इसीलिए china उसके सामने बार बार कुछ पैसे ही फेंकता रहता है, जिसको कि उठाकर Pakistan दुम हिलाता हुआ इधर उधर भागता रहता है और दुनिया भर में भौंकता रहता है कि देखो मेरा मालिक है, मेरा मालिक है। ऐसा ही होता है। लेकिन Pakistan भी भाई एक ऐसा देश है मतलब जो अपनी तरफ हमेशा पैसे को खींचता रहता है। मतलब आप देखेंगे कि एक ऐसा कुआं है जिसके अंदर पैसा जाता तो है लेकिन कभी कुछ बाहर निकल कर नहीं आता। मतलब अलग अलग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस जो हैं वो इनको पैसा देते हैं कि भाई आप अपने देश में डेवलपमेंट कराइए। आईएमएफ ने जो लोन देने से इनको मना किया है वो क्यों मना किया है? छः बिलियन डॉलर का लोन इनको दिया जाना था, उसकी पहली किश्त देने से मना कर दी क्योंकि पिछले जो लोन्स थे उनसे जो डेवलपमेंट काम होना था वो हुआ ही नहीं है। टैक्स पेयर से टैक्स ही नहीं वसूल कर पाए। तो आप बताइए ना ये किश्त कैसे भरेंगे भाई? एक देश जो है वो टैक्स पेयर से ही चलता है, उनके पैसे से चलता है। तो जब ये वही नहीं निकाल पा रहे हैं तो इनका देश क्या ही चलेगा। अब ऐसे में जब china भी अगर इनके ऊपर से हाथ खड़े कर दे तो ये बेचारे क्या करेंगे, रातों रात सड़क के ऊपर आ जाएंगे। और वैसा ही अभी कुछ china ने किया है Pakistan के साथ, जिसके बाद मुझे ऐसा लगता है कि इमरान खान की नींदें अभी कुछ दिनों पहले टीएलपी ने उड़ा के रखी थी और अब शायद china ने उड़ा दी होंगी। चीन और Pakistan के बीच तथाकथित हर मौसम के साथी का नारा दिलाता हुआ हमेशा दिखाई देता है और अब Pakistan चीन का असली चेहरा देख रहा है। एक रिपोर्ट में इस बात का खुलासा हुआ है कि पिछले कुछ महीनों से पर्दे के पीछे china लगातार Pakistan को अपमानित कर रहा है और Pakistan के पास अब कोई विकल्प नहीं बचा है। रिपोर्ट में कहा गया है कि सीपीईसी प्रोजेक्ट की वजह से Pakistan अब गर्दन तक चीन के कर्ज में डूब चुका है और अब इस देश को बर्बाद होने से कोई भी नहीं बचा सकता। रिपोर्ट की माने तो china pakistan economic corridor और china मोबाइल Pakistan से संबंधित दूरसंचार टावर सहित बीजिंग के हाथों इस्लामाबाद को अपमानित किए जाने के कई सारे एग्जाम्पल्स हैं जो कि समय निकलकर सामने आ रहे हैं। टाइम्स ऑफ इजराइल में सर्जियो रेस्टली ने कहा है कि Pakistan और china के बीच पहाड़ों से भी ऊंचे, महानगर से भी गहरे रिश्तों में अब दरार आ गई है। हालांकि दोनों देशों ने अपनी दोस्ती की अभूतपूर्व बताया था, लेकिन ज़मीनी कंडीशन कुछ और ही है। दरअसल दोनों देशों के संबंधों के बीच में जो मजबूत दीवार थी वो अब दरकना शुरू हो गई है। जब china और Pakistan के बीच सीपीईसी प्रोजेक्ट को लेकर समझौता किया गया था तो उस वक्त दुनिया के कई देशों ने Pakistan को प्रोजेक्ट को लेकर आगाह किया था, लेकिन Pakistan से Pakistan जो था उसने सभी की चेतावनी को दरकिनार करते हुए china के साथ प्रोजेक्ट साइन किया। पाकिस्तानी नेताओं ने देश की आवाम से काफ़ी बड़ी बड़ी बातें कही थी और कई बड़े सपने दिखाए थे। पाकिस्तानी नेताओं ने कहा था कि प्रोजेक्ट फाइनल होने के बाद हर पाकिस्तानी लखपति हो जाएगा और Pakistan की तरक्की पूरी दुनिया से सबसे आगे हो जाएगी। लेकिन अब Pakistan को असलियत का सामना करना पड़ रहा है जब बासठ अरब डॉलर का ये प्रोजेक्ट Pakistan को पूरी तरीके से बर्बाद करने के करीब पहुंच गया है।
सीपीसी प्रोजेक्ट के तहत चीन के शिंजियांग क्षेत्र के ग्वादर बंदरगाह तक बासठ अरब डॉलर की लागत से कॉरिडोर बनना था, जिसको लेकर Pakistan के लोगों ने जमकर जश्न मनाया था। लेकिन Pakistan के नेताओं और बड़े सैन्य अधिकारियों ने इस प्रोजेक्ट में जमकर भ्रष्टाचार किया। इस प्रोजेक्ट के जरिए करोड़ों कमाकर Pakistan के कई बड़े सैन्य अधिकारी Pakistan छोड़कर अमेरिका और यूरोप चले गए और देश कर्ज के दलदल में समय डूब गया है। इसके अलावा इस प्रोजेक्ट में ट्रांसपेरेंसी की भी भारी कमी रही और रही सही कसर चीन के छुपे हुए शर्तों ने पूरा कर दिया। टाइम्स ऑफ इजराइल की रिपोर्ट के माने तो इस प्रोजेक्ट की रफ्तार अब करीब करीब बंद हो चुकी है और इस प्रोजेक्ट में अब Pakistan के मजदूर नाम मात्र के ही बचे हैं। एक तरफ Pakistan कर्ज के दलदल में फंस रहा है तो china छुपे हुए शर्तों का पिटारा धीरे धीरे खोलता जा रहा है। चौदह जुलाई को Pakistan में चीनी इंजीनियरों की बस पर हमला हुआ था, जिसमें चीन के नौ इंजीनियर मारे गए थे, जिसको लेकर china ने Pakistan के अंदर अपनी जांच टीम भेजी थी और अब china ने Pakistan ने तीन करोड़ अस्सी लाख डॉलर का मुआवजा मांगा है और मुआवजा नहीं देने तक china ने दासू डैम का प्रोजेक्ट बंद कर दिया है, जो Pakistan के लिए अपमान और सबसे बड़ी बात एक आर्थिक आघात जैसा है। दोनों तरह की बात है। इसके अलावा टाइम्स ऑफ इजराइल की रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि China कैपिटल मोबाइल Pakistan से संबंधित एक दूरसंचार टावर को विस्फोटकों द्वारा अशांत उत्तरी वजीरिस्तान क्षेत्र में नष्ट कर दिया गया था। Pakistan स्थित mobile data network operator Zong के नाम से कारोबार करता है और इसको लेकर china ने Pakistan पर काफ़ी ज़्यादा दबाव भी बढ़ा दिया था। टाइम्स ऑफ इजराइल के लेख में आगे लिखा है कि Pakistan के लिए हर गुजरते दिन के साथ आर्थिक बोझ का फंदा और गहरा होता जा रहा है। सर्गियो ने अपने लेख में लिखा कि china Pakistan से बड़े बड़े निवेशों को वापस ले रहा है और इसके पीछे Pakistan के पास पैसों का ना होना और Pakistan में सुरक्षा संकट है। चीनी बैंक को अब लगने लगा है कि Pakistan उनके पैसों को वापस नहीं कर पाएगा। चीन ने अभी तक तीन प्रमुख राजमार्ग परियोजना मतलब 210 किलोमीटर डेरा इस्माइल खान बोजोब रोड 110 किलोमीटर खुजदार बसीमा मार्ग और 136 किलोमीटर के रायकोट ठटोर राजमार्ग के लिए वित्त पोषण को मंजूरी नहीं दी है। देरी का मतलब Pakistan के लिए लागत में वृद्धि है, लेकिन china की सरकार पिछले तीन सालों से इस बात को स्पष्ट भ्रष्टाचार के आरोपों का हवाला देते हुए पैसे देने से साफ इनकार कर रही है। लेख में कहा गया है कि अब समय आ गया है कि Pakistan समझे कि china अपनी विस्तारवादी नीति के तहत ही Pakistan का शोषण कर रहा है और अगर अब भी Pakistan अपने गले के से चीनी फंदा नहीं निकाल पाता है तो फिर भविष्य में वो इस फंदे को कभी भी नहीं निकल पाएगा और जो ये परेशानी जिसका उस समय वो सामना कर रहा है वो समस्या यूं ही बढ़ती जाएगी। China के बारे में भले ही Pakistan को सभी लोगों ने आगाह किया हो, लेकिन Pakistan उस तरह का इंसान है जो कि सिर्फ मतलब उस पॉइंट ऑफ टाइम पे अपने फ़ायदे को देखता है, वो उसके फ्यूचर कॉन्सिक्वेंसेस की तरफ नहीं देखता। आपका क्या कहना है इस मामले में, comment करके ज़रूर बताइएगा। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।